तो भाई बहुत ही माड़ा ली थी कि अंच्वाई रंधावा टी स्टॉल जाओ इनके पनीर पकोड़े चाय और बर्फी बहुत ही सहा फेमस है तो क्या हाल चाल वारच आज हम लोग आ गए है जम्मू की फेमस शॉप रंधावा टी स्टॉल में जो की है जम्मू के सपवाल ए आज हम इनके पास ट्राइगरने वाले हैं पनीर पकोड़े और साथ ही साथ जाए तो फटावट से आपको लोकेशन दिखाते हैं तो बैस लोकेशन की बात करें तो यह है सपवाल एरिया तो जब आप जम्मू से कठूवा की तरफ जाते हो तो हाईवे पी आता है सपवाल और वो है सपवाल पुली स्टेशन और पुली स्टेशन के यहां पर आपोजिट में है रंदावा टी स्टॉल तो फटावट से इनके बास चलते हैं और ट्राइ करते हैं पनीर पकोड़े और साथ हुसाथ जाए पनीर पकोड़े तो यार हर जेगा मिल जाते हैं लेकिन इनके पनीर पकोड़ों में कुछ तो खास आया जो लोग पंजाब, हिमाचल, हर्याना, अधर स्टेट से जब भी जम्मू आते हैं तो रास्ते में रंदावा टी स्टॉल के पनीर पकोड़े, चाए और बर्फी खाने के लिए ज़रूर रुखते हैं और इनकी सबसे बेस्ट बात मुझे ये लगी कि जब भी आप इनके पास पनीर पकोड़े खाने जाओगे तो ये उसी टाइम पे फ्रेश पकोड़े निकाल कर आपको देंगे मेरे नाव सुनिल सिंगे राजा भाई है इंदर सिंगे काम करता हूँ पनीर के पोगड़े बनाता हूँ हालु भी आज वाले पकोड़े बनाता हूँ समोसे राड़ पकोड़े वैस यह हैं हमारे पनीर पकोड़े और इसके साथ इनों ने दिया हमें इमली की चट्णी और साथ में लिया बर्ती जो कि प्योर खोएगी रहती है और भाई गर्मी बहुत आज थी इसले हमने चाय की जगह कोल्टरिंगी ले ली तो पनीर देखो इनका और एक चीज़ आमने नोटिस की होगी कि जो इसके लिए रहे ना जो बेसन के लिए रहे काफी साथ पतली है ऐसे आज कंपेर तो मतलब अधर शॉप्स यह देखे लिए तो यह हमने डाली अदी के चटनी में डिप किया इसको अज़ पनीर जो है वह काफी साथ सौफ है और काफी साथ फ्रेश है और अवह हम टेस्ट करने कि बर्पी तो याँ इनकी जो बर्पी है आम जगह पर जब आप देखते हो तो बर्पी जो होती है न मतलब ताफी साथ मीठी रहती है लेकि जो इनकी बर्पी अंदर जो विठास की जो मात्र है वह एक्टम स्टेबल रखते है तो यही चीज इनकी सबसे बेस लगी और खोया भी देको तो यार बहुत यह अच्छा टेस्ट यह मस्ट्राइब लेसर और कभी यहां पर आओ यहां हाइवे से गुजरो तो रंदावती स्टॉल जरूर आना तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही ता अब हम सब अपने समान को खत्म करते हैं तो वीडियो पसंद आई तो लाइ वीडियो को लेकर तिल देन गुट बाइ लव यू